जब धर्मेंदर के डूबते करियर को मिला अनीता राज का सहारा 13 अगस्त 1962 को जनवी अभिनेत्री अनीता राज फिल्मी वेकर ग्राउंड से थी उनके पिता जगदीश राज हिंदी फिल्मों में इंस्पेक्टर का रोल निभाने के लिए गिनीज़ बुक में अपना नाम दर्ज करवा चुके हैं अनीता ने बॉलिवुड में अपने करियर की शुरुआत फिल्म प्रेम गीट से की थी जिसके बाद वो रात तो रात स्टार बन गी इस फिल्म की काम्याबी के बाद उनके पास फिल्मों की लाइन लग गई अनिल कपूर के साथ उनकी जोड़ी को काफी पसंद किया गया और दोनों ने कई फिल्मों में एक साथ काम किया लेकिन अनीता राज के करियर को बड़ा बूस्ट मिला धरमेंदर के साथ अधेर उम्र के धरमेंदर के साथ उनकी जोड़ी दर्शकों को रास आ गई इस जोडी ने इक इस फिल्मों में एक साथ काम किया परदे पर इनकी जोडी तो हिट थी ही और साथ ही साथ ओफ स्क्रीन भी ये जोडी गौसिक गलियारे में हिट हो गई कहा दाता है कि धर्मेंदर अनीता राज पर बुई तरह है लटू हो चुके थे अगर धर्मेंदर के भाईयों ने उनकी लगाम नकसी होती तो अनीता राज धर्मेंदर की तीसरी बीबी बन चुकी होती इस दोरान अनीता की जिंदगी में सुनील हिंगोरानी आ गए और दोनों ने शादी कर ली शादी के बाद अनीता राज ने फिल्मों को अलविदा कह दिया साल 2007 में फिल्म थोड़ा प्यार थोड़ा मैजिक से अनीता राज ने फिल्मों में कमबैक किया 2012 में आई फिल्म चार दिन की चानी में भी उन्होंने काम किया हाला कि उन्हें काम्यावी नहीं मिली तो उन्होंने टीवी सीरियल 24, 2013, तुम्हारी पाखी, 2014, एक थारा जाय एक थी रानी 2015 में अभिने के जरिये खुद को लाइम लाइट में बनाए रखा फिल्हाल वो अपने बेटे शिवा को फिल्मों में लॉंच करने की कोशिशों में जोटी हुई है